लोकसभा चुनाव 2024 का चुनाव का नतीजा का असर जो बिहार के विधानसभा पर पड़ा है, वो बिल्कुल बिहार के विधानसभा का संख्या बल बदल दिया है। विधानसभा का नंबर गेम बदल गया है पूरा का पूरा, और इसका सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी को हुआ है तो उस पार्टी का नाम है राष्ट्रीय जनता दल। अब राष्ट्रीय जनता दल को लोकसभा चुनाव के कारण विधानसभा में क्या नुकसान हुआ है और कितना नुकसान हुआ है, हम आपको जब बताएंगे तो आप अपना माथा पकड़ लेंगे और फिर हंसने भी लगेंगे। दरअसल राष्ट्रीय जनता दल को जो नुकसान हुआ है वो हुआ है कि राष्ट्रीय जनता दल जो है बिहार विधानसभा की सबसे बड़ी पार्टी हुआ करती थी और अब वो दूसरे नंबर की पार्टी बन गई है। भारतीय जनता पार्टी जो है एक नंबर की पार्टी बन गई है और पूरा माजरा क्या है हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे है विशाल। दरअसल लोकसभा चुनाव में पांच सीटें जो है विधानसभा की खाली हो गई, दो सौ तैंतालीस सीटों सीट हैं बिहार विधानसभा में और अब दो सौ अड़तीस सीटें भरी हुई हैं, पांच सीटें वर्तमान में खाली हैं। वो पांच सीटें कौन-कौन सी हैं? तो रुपौली से बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड की विधायक थी, उन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए अपनी पार्टी से इस्तीफा दिया, अपने पद से इस्तीफा दिया और राजद से लोकसभा का टिकट लड़कर चुनाव लड़ी थी, चुनाव हार गई हैं और लेकिन वो सीट खाली हो गया है, तो जनता दल यूनाइटेड का एक सीट कम हो गया। उसके बाद इमामगंज से जीतन राम मांझी हम के अध्यक्ष भी हैं और हम पार्टी से चुनाव भी लड़े थे, इनका भी जो सीट है अब इमामगंज से खाली हो चुका है क्योंकि अब ये लोकसभा पहुंच गए हैं और केंद्रीय मंत्री बन गए हैं। उसके बाद सीपीआईएम का एक सीट जो है खाली हुआ है, तरारी विधानसभा, वहां से सुदामा प्रसाद जो हैं वो विधायक हुआ करते थे और अब वो भी लोकसभा पहुंच गए हैं, जिसके कारण उनका भी एक पद विधानसभा में खाली हो गया है। उसके बाद बेलागंज से सुरेंद्र प्रसाद यादव जो राजद के विधायक हुआ करते थे, अब लोकसभा पहुंच गए हैं राजद के टिकट पर और इस कारण से उनका भी एक सीट जो है विधानसभा में खाली हो चुका है। और अगला जो नाम है, अंतिम नाम, वो रामगढ़ के विधायक सुधाकर सिंह जो राजद के विधायक थे, वो भी लोकसभा पहुंच गए हैं और इस कारण से उनका भी सीट अब खाली हो चुका है। और इन सीटों को खाली हो जाने से सबसे ज्यादा अगर नुकसान किसी को हुआ है विधानसभा में तो वो राष्ट्रीय जनता दल को हुआ है। क्यों? क्योंकि दो सौ तैंतालीस से दो सौ अड़तीस सीटें हो गई हैं और इन दो सौ अड़तीस सीटों का अगर आंकड़ा आपके सामने हम रखेंगे तो राजद को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। मतलब ये कि राजद बिहार विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी, 79 सीट्स जो है, उन्यासी सीट जो है राजद के खाते में थी और अब चूंकि राजद के दो दो विधायक जो है लोकसभा पहुंच गए हैं, उनकी विधानसभा सीटें खाली हो गई हैं, इसलिए राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों की जो संख्या विधानसभा में रह गई है वो अब सतहत्तर रह गई है। उसके बाद अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी के अठहत्तर विधायक थे और अठहत्तर विधायक अभी भी हैं। मतलब ये कि भारतीय जनता पार्टी को इसका नुकसान नहीं हुआ है, बल्कि इस बात का फायदा हो गया है कि राजद का सीट कम हुआ, जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी जो है बिहार विधानसभा में एक नंबर की पार्टी हो गई है, सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। उसके बाद अगर हम बात करें जनता दल यूनाइटेड की, जो तीसरे नंबर की पार्टी थी, अभी भी तीसरे नंबर की ही पार्टी है, लेकिन आप समझ लीजिए कि बिहार विधानसभा में जदयू की 45 सीटें हुआ करती थी, लेकिन अब जो है बीमा भारती चूंकि अपना इस्तीफा दे दी है, राजद से वो चुनाव लड़ी थी और इस कारण से जनता दल यूनाइटेड की जो विधानसभा में सीटें हैं वो चौवालीस सीटें रह गई हैं। तो इस तरीके से राजद को इस बात का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। विधानसभा में नंबर वन की पोजीशन जो है राजद से भारतीय जनता पार्टी ने छीन लिया है और भारतीय जनता पार्टी को इसका बम्पर फायदा मिल गया है। लेकिन आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं? राष्ट्रीय जनता दल और भारतीय जनता पार्टी की ये जो उठापटक है, इसके बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।